हलो फ्रेंड्स विल्कम जो न्यू व्लॉग तो फ्रेंड आशा करते हूं आप सब ठीक होंगे सुस्तोंगे तो फ्रेंड जैसे मैं पिछले व्लॉग में आपको बताई दिया था कि हमारे लकडी का काम भी होना है और सफेदी जो बच गई थी मतलब आदे आदे कमरों में तो तो वहां बस अब वही है सफेदी हो रही है यहां पर तो करा चुके थे हम पहले पर यह वह वह सीलन आ गई थी यहां पर थोड़ी सी रिपेरिंगी करा रहे हैं हम लोग और यहां किच्छन में दिखा देते हूं इसके ओपर भी हम एक अबर्डी बनवानी है क्योंकि उपर तो शेल्फ पे तो अब इसे बंदी करा देंगे इस एरिये को जिससे काफी समान हमारा उपर आ जाए है और आज मंदिर भी हमारा किच्छन में रखा है क्योंकि मंदिर का एरिया ही है हमारे यहां जहां सीलन आई थी तो वही है आज तो बस यह ऐसे ही रहेगा मंदिर आज क्योंकि कल होएगा इससे तो फाइनल कल करेंगे क्योंकि अभी इस पर डॉक्टर फिक्स लगवाया हुआ हमने ताकि सीलन ना आए अब दुबारा जल दी और आज देखो मौसम भी किनना थंडा थंडा सा हो रहा है बहुत हवा हवा चल रही है तो खटपट खटपट बहु पर यह साइड पर देख लो इस साइड में इस सीलनंस चल रहे थिए तो यहां पर देख सकते हैं हमने सहार सहमान मतब शिफ्ट करके डूसरे रोम का मतब इस रोम शिफ्ट करके इस साइड रगतीया ताकर उस सीत्र चाया तक इंटर उससे आसानी हो जाए पर देखते dentist s मही पेंट का काम खतम होता है बाहर की साइड भी खराब हो रहा था तो इस साइड भी हमने वो ये डॉक्टर फिक्स इट लगा के अभी उन्होंने सेट कर रहे थोड़ा अब वो ये पुट्टी वगेरा कल भरी जाएगी इसमें तो फ्रेंट्स अब यहां पे पुट्टी भरना शुरू हो गई है मतब पहले जो वो लगाया ना सीलन के लिए डॉक्टर फिक्स इट वो अच्छे सा सूख गया था चार पांच गंटे सो काने के बाद अब पुट्टी भरना चालू हो गई है और वहां पे थोड़ थोड़ा देखो खिड़कियों में भी यहां मोल्डिंग खराब हो गई थी यहां हमने मोल्डिंग भी लगवाई नई क्योंगी बारिश का पानी इस खिड़की से अंदर आता था तो खराब होगी थी तो भी रिपेयर होई हमारी अभी अभा की पेंटर का तो काम चल ली रहा है उपर उपर इन्होंने एक कोट लगा दिये क्योंकि इस बार औरेंज कलर यह जो उपर करा रख खतम में सीलिंग का वो हटवाना है हमें इस वज़से तो फ्रेंग्स अभी हम आये हैं चत्पे में और में धैन क्योंकि लकड़ी वाले लगे था अंकल तो वह हमने चत्पे लगाए थे काम पे क्योंकि नीचे पेंट होना था एक साइड जो बची थी उस साइड पेंट हो रहा था और दूसरे साइड इनी स्पेस है नहीं क्यों ब सब्सक्राइब तो और आज जो है एक दम बारिश वाला मौसम होगे सुबह से आज हवाई हवा चली हुई है अब लकड़ी का भी काम लगवाती है अब समझने आरा अगर आज बारिश होगे तो खिड़की अभी लगी नहीं हमारी वो पल्ले लगे नहीं है खुले खुला स है अब इस समय हमारा और बहन ने आते फिर से वही जाडू लगा के कठा कर रही है क्योंकि यहां पर फैल गया तो नाली बंद होने का डर है फिर पानी भर जाएगा चत पे और जो खराब खिड़की थी वह यहां हमने अभी साइड में रग दी है अगर बारिश होई तो भी खैर फरक पढ़ना नहीं है और जो फ्रेश लाए हैं हम बोर्ड वगारा और बाकी चीज़न वह यहां पर हमने बीच में रख दी ताकि बारिश से भीगे ना मतलब यहां पर हमारी मॉन्टी के नीचे रखे टैंकी वाली शट के नीचे तब ही बस डस्ट पैन लाओ छीक हूँ एक इस डिवार पेमा लाइट ब्लू कळर करा रहे हैं तो तो एक कोट उसका लग चुका है और उस दिवार पर हम करा रहे हैं लाइट येलो मताँ ओफ वाइट सा कलर करा रहे हैं तो उधर भी एक कोट लग चुका है और यहां भी क्योंकि अभी प्रॉपरली जब दूसरा कोट लगेगा ना जब आपको अच्छे से पता चलेगा कि कै एदर चैनल कोट लग चुका और यहां दूसरे अबड़ में भी एक कोट लग चुका है हल्क-ल्क दिखई द कर दो आफिक है कि अभी और इंज कलर और बाकी बस नीचे अभी के विठी कवाइन लोचा है हमारे दो रूम के यहें गंचे बस वही आज थोड़ा साथ सफाई करते हैं इस रूम की यह देखिए लग चुके हैं एक साइड तो शीशा लग चुका है और इस साइड अभी लगा ने इसका परपल्ला लगा दिये है तो फ्रेंड मैं दिखा देती हूँ कि मैंने बताया ही था आपको कि पेंटर भी हमारे लग चुके हैं और लकड़ी वाला भी हमारे लग चुके हैं मतलब दोनों काम हमारे स्टार्ट हो चुके हैं तो एक बार मैं दिखा देती हूँ आज हमारा कितना काम हुआ एक बार ही यहां पे हमने कबर्ड लगवा रहे हैं और एक यहां पे भी क्लोज करा देंगे इसे मदब बंद हो जाएगा उपर से तो इधर भी अंकल ने भी फट्टा सा लगा दिये बस शायद आज यह कंप्लीट ही हो जाए और पेंटर कभी मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ रू तो यह दोनों कॉम्बिनेशन जो है बहुत ही अच्छे लग रहे हैं कल देखा था तो लाइट कलर आ रहा था अब अच्छा लग रहा है मतार हमने थोड़ा सा कलर एड़ करा है ताकि ज़्याद अच्छा है मताब प्यार लग रहे हैं कलर और ऊपर चट में दिखा दीती दूसरे रूम में तो ओफ वाइट ही कराएंगे बस और अच्छा लगता है बुरा लगता है वो एक बर बता ना आप कमेंट में एक बर मैं खिटकी भी दिखा देती हूँ कि खिटकी के भी फाइनली हमारे पल्ले भी लग चुके हैं ही मreci choice और शीशे भी लग चुके हैं एक पैंट ऊगया फाइनली मंतब कमपलीट हो गई है बस अब पीयंटो तो वह पेंटर ही करेंगे बागी तो सब चीज हमारी बढ़िया हो गई है यह चीज हमारी मतलब खराब हो चुकी थी यह जो यह न यह खराब हो गया था और खिटके भी हमारी खराब हो गई थी तो यह बस यही ठीक करवाई हमने बारिश के वज़ा से बाकि तो सब चीज सही हो गई है तो फ्रेनियां पे फ्रेम हमारी कबड़ की त्यार हो चुके है बस कल इसके गेट भी लग जाएंगे और हमारी ये में भी त्यार भी हो जाए कबड़ और पता है हमने नीचे जो ये कबड़ हमारी शेल्फ के नीचे इसके नीचे भी हम पार्टीशन करके शेल्फ डलवा रहे पर हुआ यह जब हम दिवार में ड्रेल कराना तो यहां पर पाइप थी और वो फट गई एकदम हमें पता नहीं था तो फिर हमें पलंबर बेया को बुलाना पड़ा बस अब वो वो ही रिपेर कर रहे हैं तो फ्रेंड फाइनली यहां पर जहां से अमारी पाइप वो टूट गई थी ना ड्रेल करते वक्त वहां पर से आज अभी पलंबर भी आये थे उन्होंने ठीक करके चले गए हैं मतलब अभी तो कोई लीकेज है नहीं बाकि उन्होंने बोले सुबा तक देख ले ना तो फ्रेंड मैं आपको दिखा देती हूँ डिनर में आज बनी है कड़ी जो मम्मी ने बनाई है और चावल बने थे वो भी इंडक्शन पर ही बनाए है क्योंकि गैस उल्ला तो वहां से हटा दिया है हमने शेल्फ से तो इस वज़े से इंडक्शन पर मम्मी ने कड़ी बनाई और बहन ने बनाए चावल अभी बहन काट रही है धनिया तो फ्रेंड इस व्लॉग केंड हम यहीं करते हैं आई हो व्लॉग अच्छा लगा हो आपको व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई कीजिए बाई बाई बाई